हेलो दोस्तो आप सभी का स्वागत आ है हमाई चैनल पर दोस्तो आज हम आपके लिए एक बहुत ही खास टॉपिक लेकर आए हैं आज हम आपको कुछ टिप्स के बारें बताएंगे जो गर्मियों में आपकी आँखों को हेल्दी रख सकते हैं दोस्तो जैसे कि गर्मिया शुरू होगी है तो गर्मी ने भी अपने तेवर दिखाने शुरू कर दी हैं ऐसे में सबसे ज़्यादा समस्या आँखों में आती हैं वे भी उन्हें जिनका काम आफिस में बैटने का नहीं बलकि यहाँ वाँ गूमने का होता है इसमें महिलाएं और पुरुष दोनों हो सकते हैं गर्मियों में आखों की कई बिमारियां जैसे फ्लू, लाल आखे, ड्राइ आइस, कंप्यूटर विजन सिंड्रोम आदी अधिक देखने को मिलती हैं ऐसे में आखों का ख्याल अखना बहत ज़रूरी है दोस्तों ऐसा का जाता है कि नाइट्रिक ओक्साइट, नाइट्रोजन डाय ओक्साइड और सल्फर ड्राय ओक्साइड जैसे प्रदूशन फेराने वाले तत्वों की वज़ा से गर्मियों में आखों की समस्यां और बढ़ जाती है आज हम आपको कुछ हेल्दी टिप्स के बारे में बताएंगे जिनने आपको गर्मियों में इस्तमाल करना है सबसे पहले तो कड़कडाती दूप में अल्ट्रा वायलेट किरिनों से बचने के लिए छत्री का उप्योग करे कोशिश करें जादा दूप में बाह ना निकलें अगर जाना ज़रूरी हो तो संग्लासिस लगाना ना भूले और नाइजर और काजल लगाने के बजाए आँखों को सुन्दर दिखाने के लिए पाउडर आई शेडोस का इस्तमाल करें गरम और नम जगा की तुन्ला में अपने कॉस्मेटिक को ठंडी और ड्राई जगा पर रखें अपने आइस ब्रश मेकप को नेमिज रूप से स्प्रे या शेंपू से साफ करें अगर आप मस्कारा लगाना चाती हैं तो वाटर प्रूफ मस्कारा ही लगाए चमकीले काले रंग की जगा बूरे काले रंग और वो भी केवल एक कोट का प्रियोग करें ध्यान रखें कि अपनी आँखों के मेकप का समान किसी के साथ ना शेयर करें खाने में हरी सब्जियां जैसे पालक, गाजर, बथुआ, सरसो, अंकुरी तनाच आदी का इस्तमाल बढ़ाएं दिन में कम से कम दो लिटर पानी पिए ताकि आपके शरीर की गंदगी बाहर निकले और नमी बनी रहे जो की आँखों के लिए जरूरी है अगर आप पावर लेंस लगाते हैं तो भी आपको संग्लासिस लगाने होंगे ताकि अल्टरा वालेट के ने आँखों को नुकसान ना पुचा सके आँखों पर दिन में कई बार ठंडे पानी की चीटे मारें आँखों पर खीरे के टुकोडे रूई के गुलाब जल डाल कर आँखों पर रखें आईशेडो अधिक शिमर या ग्लिटर वाला प्रयोग ना करें सेमी मेट या मेट आईशेडो का ही प्रयोग करें तो दोस्तों यह हमने आपको आपकी आखों से जुड़े कुछ टिप्स के बारे में बताया जिनने आपको गर्मियों में अक्सर ध्यान में रखना है अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो इसे जाधा से जाधा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बोले धन्यवाद